नमस्कार दोस्तों हमारी चैनल पर आपका स्वागत है तो आज हम 32 सेक्षन देखने वाले हैं MP Accommodation Act का इसमें दुती अपील के बारे में बात किये गई है कि धारा 31 के अधिन पर्थम अपील में पारित किये गई आदेश किसी आदेश की मतलब जो 31 में जो पर्थम अपील की कि जाती है तो उसके आधेश की विरुद दुती अपील नीचे बताया गई है इन आधारों पर ही होगी आने थंड नहीं होगी तो पहला आधार क्या है यह कि विनेशे विधी या विधी का बल रखने वाली प्रथा के प्रतिकूल है जो की निर्ने दिया गया है तो वह ऐसा निर्ने दिया गया है 31 के तहट ऐसा निर्ने दिया गया है विधी या विधी का बल रखने वाली प्रतिकूल है मतलब यह तो बिधी की प्रतिकूल है किसी बिधी की प्रतिकूल है ठीक है विधी की प्रतिकूल है और दूसरी बात यह है कि बिधी का बल रखने वाली कोई प्रता है कोई प्रता ऐसी है जो बिधी के समान ही है तो उसके प्रतिकूल है उसके विरुद्ध है तो दुती अपी मैंने कि कि रायक इसको दिया जाए अगर यही कौशन था दो एसी का अवधारन ही नहीं हो पाया है मतलब जो जरूरी ताय ऐसा अवधारन करना उसका अवधारन नहीं हो पाया है तो भी दूती अपील dose पेल होगह और सलब्लावावत है कि तसका व्यंटा जाती है तो भी क्या होगा ऐसी मौण एड़ती अपीर की जा सकती है फिर से देखते हैं कि दुती अपील एक्तिस्थ के अधीन प्रथम अपील में पारत किया गया है। तो दूती अपील निमने लिखे ताधारों में से किसी आधार पर होगी, किसी अन्य आधार पर नहीं होगी, मतलग जो दूती अपील है, नीचे दिये गए आधारों पर ही होगी, जो तीन प्रकार के आधार बताये गए हैं, आनेता नहीं होगी, तो पहला आधार बताया गया तो भी दूती अपील होगी और तीसरी बात ये करता है यदि आधिनियम दोरा ये वहत प्रिक्रिया में कोई सारवन गलती अतुरूटी हुई है कोई ऐसी गलती अतुरूटी हुई है जिससे मामले का विनेश्य गुणा-गुण के आधार पर गलती अतुरूटी उत्पन हो ग दुती अपील की जा सकती है, तो दुती अपील कहा होती है, हाई कोट में होती है, और दुती अपील कितने दिन में होती है, नभी दिन में होती है, ये लिमिटेशन एक्ट की एंटी नमबर 16 में लिखा है, कि जो दुती अपील होती है, वो नभी दिन के अंदर रगत होती है, और बिधी के सारवान प्रश्ण पर होती है ये तो हर जगा ही लिखा होता है तो आई होप आपको समझ में आया होगा आज के लिए सिर्फ इतना ही बाकी हम बाद में देखते हैं थैंक यू बाबाय